दसवी की परिक्षा में 448 अंकलाकर रोहित ने क्या कमाल? नानपूर प्रकंड के चात्रों में अवल आने वाले रोहित की कहानी पढ़ाई पूरी करने के लिए होटलों में जूठे बरतन भी माजने पड़े रोहित की माता घोंगा चुनकर अपने परिबार का पेट चलाती है दसवी की परिक्षा में 448 अंकलाकर रोहित ने टार्गेट क्लासेस बेंगहा वहेरा का नाम तो रोशन किया ही है अपने परिबार का भी नाम रोशन किया है नानपूर प्रक्रण के शात्रों में अवल आने वाले रोहित की कहाने कुछ अलग हटके है यही वज़ा है कि नानपूर प्रक्रण का रोहित आज जिले में चर्चा का विशे बन गया है कोरोना काल के थोड़ा पहले ही रोहित के पिता की मौत हो गई जिसकी वज़ाय से दो-तीन सालों तक रोहित को अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ी थी घर परिवार चलाने के लिए उसे मेहनत मजदूरी भी करना पड़ा यहां तक की होटलों में जूठे बरतन भी माजने पड़े इस बीच उसे फिर से पढ़ाई पूरी करने का खयाल आया वह बाहर से पुनह अपने गाउ बहेरा आ गया फिर उसने अपना एवं अपनी बेहन अंजली का भी नौवी क्लास में नाम लिखवाया अभी दसवी की परिख्षा में उसकी बेहन ने भी 70% 5 से जादा नंबर लाए है ग्रामिन बताते हैं कि रोहित की माता गोंगा चुनकर अपने परिबार का पेट चलाती है वही उसका बड़ा बेटा मचली पकड़ने का काम कर थोड़ा बहुत पैसे कमा लेता है इस विकट परिस्थीतियों में भी रोहित ने 448 अंक लाकर अपने इलाके का नाम रोशन क्या है LM हाई स्कूल के पूर प्रिंसिपल ने बताया कि रोहित ने जो नंबर लाए हैं वह उसकी काबलियत के हिसाब से काफी कम है रोहित को बोर्ड में कम्प्लेंट करने की जरूरत है उसे 90 प्रतिश्था तेज जादा नंबर मिलना चाहिए मात्र और यह पूरा करेक्ट अंस लिखे पूरे एक विगल ने सब करेक्टा एक भी जो होता है ना कोई को बच्चा का जो भसर मशर कर देता है वो थोड़ा भी नहीं कर था हमको दिखाया था यह बंदा बगल में बैठा था जो पूरा जैसे एजाम देख रहा है तो मैं सा का जो पूरा जो ã DAY करेक्टा यहर बंदा है और झाल बगल में जो बच्चा कर एक भान देता ह्कोड़ादा़ सात मॉच्हा कर रहा है तो मैं मैं तो मैं में जो रहा है है झाल झाल झाल